hum to puchenge में अगले आधे घंटे debate नंबर दो, JNU पर जंग।
उस परिसर के भीतर कुछ ऐसे तत्वों की घुसपैठ अवश्य है जो अगर सीआरपीएफ का एक जवान मारा जाता है नक्सली हमले में तो नक्सलियों की विजय के तौर पर उसे मनाते हैं। याकूब मेमन को फांसी हो, अफजल गुरु का विषय हो, मोमबत्तियों में उनकी, उनको सम्मान देने के लिए जुलूस निकाले जाते हैं। ये जो चीजें हैं देश को कचोटने वाली हैं। मुझे लगता है भारी असहिष्णुता का माहौल वहां भीतर ही भीतर पल रहा है।
संघ के मुखपत्र पांचजन्य के संपादक JNU को राष्ट्र विरोधी तत्वों का अड्डा बता रहे हैं। लेफ्ट रुझान वाले छात्र संगठनों के वर्चस्व वाले इस विश्वविद्यालय को राष्ट्र विरोधी तत्वों का अड्डा बताने वाला एक लंबा चौड़ा लेख भी पांचजन्य में जोर शोर से छपा है।
सबसे पहले ये रूलिंग क्लास और जो यहाँ का RSS है वो अब उनके ऊपर हमला करना चाहता है कि पहले इस आवाज को, वॉइस को एंटी नेशनल बना करके इस जनता के सामने ये प्रोजेक्ट किया जाए कि इनकी बात तो सुनी ही ना जाए।
हम लोग अपने हक अधिकार की बात कहते हैं, कहते हैं ये तो मिसक्रिएंट है, ये तो एंटी नेशनल, तो ये एंटी नेशनल का तो डेफिनेशन इनको सेट ना करने दिया जाए। वो लोग जो आजादी से पहले अंग्रेजों के सामने घुटने टेकते थे।
सिर्फ पांचजन्य ही नहीं, BJP नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने भी JNU को नक्सलियों का गढ़ बता दिया। हालांकि कांग्रेस और लेफ्ट ने पांचजन्य के इस लेख की जमकर मजम्मत की है। JNU पर इस सियासत के बीच hum to puchenge, क्या JNU राष्ट्र विरोधी ताकतों का अड्डा बनता जा रहा है?
तो क्या पांचजन्य का ये सवाल कि JNU राष्ट्र विरोधी ताकतों का अड्डा बनता जा रहा है, क्या ये जायज है? इसी पर बड़ी चर्चा के लिए मेरे साथ कुछ खास मेहमान जुड़ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सुब्रमण्यम स्वामी लगातार मेरे साथ बने हुए हैं। डीपी त्रिपाठी महासचिव एनसीपी जो कि JNU के स्टूडेंट रहे हैं, वो हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आज पूरा JNU से जुड़ा हुआ पैनल मेरे साथ है। संदीप महापात्रा RSS के जानकार हैं, थिंकर हैं, JNU के अध्यक्ष रह चुके हैं स्टूडेंट्स यूनियन के। डॉक्टर पुष्पेश पंत हमारे साथ हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, JNU में जुड़े हुए हैं। सौरभ शर्मा जो कि जॉइंट सेक्रेटरी हैं JNU स्टूडेंट्स यूनियन के, वो मेरे साथ जुड़ रहे हैं। और कन्हैया कुमार जो कि अध्यक्ष हैं उन्हीं के साथ, उनकी स्टूडेंट बॉडी के, वो हमारे साथ जुड़ रहे हैं। 30-30 सेकंड ओपनिंग रिमार्क्स को लेके और फिर उसके बाद debate को ओपन करूंगा। पैनलिस्ट ज्यादा हैं इसलिए आज 30 सेकंड का ओपनिंग रिमार्क का टाइम रखा है। आई होप कि आप सबको अपनी बात कहने का मौका जरूर मिल पाएगा। सबसे पहले डीपी त्रिपाठी जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आपके इंस्टीट्यूट को, देश के सबसे प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी को जब यह कहा जाए कि ये राष्ट्र विरोधी ताकतों का अड्डा बनता जा रहा है, यहाँ पर नक्सली पढ़ते हैं, नक्सलियों के सिंपैथाइजर पढ़ते हैं, क्या कहेंगे आप डीपी त्रिपाठी?
पांचजन्य के संपादक को कहूंगा कि पहले वो प्रधानमंत्री से प्रश्न करें कि अपने मंत्रिमंडल में jnu को लोगों को क्यों रखा है। भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारियों में भी हैं, कितने एमपी jnu से हैं, समय कम है, नाम नहीं लेना चाहता हूं। दूसरी बात ये कि जो जहां भी jnu के लोग हैं, जिस पार्टी में भी हैं, उन्हें योग्यता का मापदंड माना जाता है और ऐसे विश्वविद्यालय के विषय में इन अपशब्दों का प्रयोग एक अतिशय मूढ़ व्यक्ति के द्वारा किया जाना।
जी, थर्टी सेकंड्स हो गए। सुब्रमण्यम स्वामी जवाब देना चाहेंगे डीपी त्रिपाठी की बात का?
अब उनकी राय ये है, वो, वो भी कहते हैं कि बाकी सब लोग प्रतिक्रियावादी हैं, रिएक्शनरी हैं और अमेरिका के पसंद करने वाले लोग हैं, इस प्रकार के उनकी भी प्रचार चलते आई है, कोई बड़ी बात नहीं है। परंतु ये हम अपने जो निश-, जो निष्कर्ष निकाली है वो अपने जो वहाँ विद्यार्थी परिषद के लोग हैं, जो वहाँ अपने प्रोफेसर्स लोग हैं, उनसे बात करके हमने, हमने ये राय बनाई। हम नहीं कहते हैं कि 100% Naxalite है और एलटीटी।
जी, थर्टी सेकंड्स हो गए, लेकिन आपका ये कहना है कि कुछ लोग हैं जो एंटी नेशनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व आपको लगते हैं। पुष्पेश पंत साहब, आप तो जुड़े हुए हैं, सालों से jnu के साथ हैं, क्या कहेंगे आज आप?
देखिए, मेरी ज़िंदगी के 40 वर्ष jnu में बीते हैं और किसी ने मुझे कभी मार्क्सवादी समर्थक होने का फतवा नहीं दिया। मैं निस्संदेह निसंकोच ये कह सकता हूँ कि jnu के बारे में इस तरह का प्रलाप करना मूर्खतापूर्ण, धूर्ता, धूर्ता भरा और अज्ञान का प्रमाण है, इसके अलावा कुछ नहीं है। jnu में जितना खुला माहौल है उतना इस देश में शायद अन्यत्र कहीं नहीं, और किसी भी व्यक्ति पर यह आरोप लगाना कि वह देशद्रोही है, वो देश विरोधी है, बहुत आसान है, मगर jnu मेरे ख्याल में इस आरोप से बिल्कुल बरी है।
जी, संदीप महापात्रा, आप तो वहां पढ़े हैं, आप संघ से जुड़े हैं, पांचजन्य ये मैगजीन है जो मेरे हाथ में भी है, आपको भी लगता है कि वहां पर एंटी नेशनल एक्टिविटीज होती हैं?
देखिए सुमित जी, दो बातें हैं। बार बार ये कहना कि संघ के मुखपत्र पांचजन्य ने पब्लिश किया, सरासर गलत है। पांचजन्य एक इंडिपेंडेंट पब्लिकेशन है, उसके इंडिपेंडेंट एडिटोरियल बोर्ड है और इंडिपेंडेंस होने के कारण वो लिखता है, पहली बात। दूसरी बात, आपके पास भी ये आर्टिकल है, मेरे पास भी है, मैं अपने दर्शकों को दिखाना चाहूंगा। एक तथ्यभित्तिक आर्टिकल। पुष्पेश पंत जी मेरे भी गुरु रहे हैं, डीपी त्रिपाठी मेरे सीनियर रहे हैं, मैं उनका आदर करता हूं, लेकिन ये कहूँगा कि आपको शायद मालूम होगा कि शहाबुद्दीन घोरी जो कि जेकेएलएफ से संबंधित था, वो हवाला कांड का सूत्रधार था, वो jnu से अरेस्ट हुआ। सिमी के पोस्टर्स jnu में बांटे गए, इस तरह के कारण है जिसके लिए लिखा गया और तथ्यभित्तिक लेख है ये।
माफी चाहता हूं, मैं लौटूंगा आपके पास। संदीप, संदीप बिल्कुल हम आएंगे आपके पास, तथ्यभित्तिक भी बात की जाएंगी, थोड़ा सा टाइम दे दे सबको, एक एक बार बात कर लें।
जी।
अब jnu स्टूडेंट्स यूनियन आपकी बारी है। कन्हैया, मैं पहले आपसे पूछूंगा, आप वहां के अध्यक्ष हैं, क्या आपको लगता है कि आपके आसपास में जो छात्र हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो आपके कलीग्स हैं, वो एंटी नेशनल है, वो राष्ट्र विरोधी हैं?
बिल्कुल नहीं। किसी भी विचारधारा को मानना और उस विचारधारा को अपने जीवन में लागू करना, इसकी ही समझ पैदा करना विश्वविद्यालय का काम है। और यह जो जिस तरीके का ब्रांडिंग किया जा रहा है RSS के द्वारा, पांचजन के द्वारा, ये उनकी सियासत है और ये सियासी खेल है। इस तरह के सियासी खेलों में किसी भी प्रीमियर इंस्टीट्यूट को नहीं ढकेलना चाहिए, उसको बदनाम करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। और ये पूरा का पूरा मसला जो है, मैं उसको सियासत की नज़र से देखता हूँ, इसका इंस्टीट्यूट से कोई लेना देना नहीं।
ठीक ठीक है, तीस सेकंड हुए। आप इस बात को इंडोर्स करेंगे सौरभ?
जी। आ, सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से ये आर्टिकल छपा है उसमें आ, पूरी सच्चाई है। इस कैंपस में कुछ तथ्य, कुछ ऐसे फैकल्टीज़ हैं जो कि ऐसे एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ में भाग ले रहे हैं। बात रही अगर हम दंतेवाड़ा करें या तो अभी अभी लेटेस्ट में ही याकूब मेमन जैसे आतंकवादियों को जब फांसी जाती है तो वही कैंपस शहादत दिवस में कन्वर्ट किया जाता है। उसी कैंपस में आ, उनको श्रद्धांजलि दी जाती है। लेकिन एक तरफ जब हमारे देश के नायक जो हमारे प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट साहब थे अब्दुल कलाम जी, उनको गाली दी जाती है। तो ऐसा एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ हमारे यहाँ चल रही है, उसको रोकने के लिए बहुत ज़रूरी है।
जी, तीस सेकंड हुए। अब अब debate इज ओपन, सब लोग आप दूसरे के बीच में बोल सकते हैं, अब मैं बीच में रोकूंगा नहीं, लेकिन पहला सवाल मैं पूछने का अधिकार रखना चाहता हूं और ये सवाल मेरा संदीप महापात्रा आपसे। आप बड़ी आसानी से इस बात से मुड़ जाते हैं कि पांचजन्य का अपना एडिटोरियल बोर्ड है, माफी के साथ दुनिया जानती है पांचजन्य organizer किसके साथ जुड़े हुए हैं। आपको पल्ला झाड़ना आप झाड़ लीजिए, क्योंकि आज आप आज आप लोगों को उसे सवाल पूछे जा रहे हैं, पहली बात। और दूसरी बात मैं साफ कर दूं, जिन हितेश शंकर साहब का ये संपादक हैं आज की तारीख में, हमने उनको इस पैनल पर बुलाया और मैंने कहा कि आइए, ससम्मान आइए, अपनी बात रखिए, समझाइए, वो नहीं आए। अपनी मसरूफियत उन्होंने दिखा दी, उन्होंने अपनी भी और अपने इस रिपोर्टर की जिसकी ये स्टोरी है अश्विनी मिश्र। मेरा सवाल बहुत सीधा सा है, अगर jnu इतना ही खराब है तो निर्मला सीतारमन केंद्र में मंत्री हैं, वहां की पास आउट है, क्यों है वहां पर वो? संदीप महापात्रा, आप RSS के थिंकर हैं, आप RSS के साथ जुड़े हुए हैं, आप क्यों हैं वहां पर वो? और अगर आपकी तो सरकार है, कानून का मुकदमा दर्ज करिए, जेल के भीतर भेज दीजिए, किसने मना किया?
दो बातें सुमित जी, जहां तक पांचजन्य की एडिटोरियल इंडिपेंडेंस की बात है, आपको ये पता होगा कि अनलाइक अदर माउथ पीसेस जो सीपीएम के आप देख लीजिए, उसके एडिटर कौन है? उसके एडिटर उसके जनरल सेक्रेटरी रहते हैं, लेकिन पांचजन्य के एक अलग एडिटर रहते हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात, पांचजन्य में केवल मात्र संघ से रिलेटेड इश्यूज नहीं छपते हैं, यहाँ पे बहुत सारे विचारधारा के लोगों को स्थान दी जाते हैं। यहाँ पे राम मनोहर लोहिया जी के इंटरव्यू छपा गया, लेख छपा गया, सीताराम येचुरी जी का भी लेख छपा गया है। तो अगर ये अगर संघ के केवल मात्र होता तो ऐसा नहीं होता, पहली बात ये। दूसरी बात, जहां तक jnu का सवाल है, jnu ने हमको काफ़ी कुछ सिखाया दिया भी है, लेकिन ये भी सिखाया है कि धर्म क्या होती है, जाति क्या होती है। अगर आप प्रोग्रेसिव होने की बात करते हैं तो वहाँ पे जिस तरह से बातें की जाती है, मैं वहाँ पे छात्र संघ का अध्यक्ष था, उस समय छात्रों में ही हुआ कि दुर्गा पूजा करेंगे, दुर्गा पूजा का जिस हिसाब से विरोध हुआ, वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने जिस हिसाब से विरोध किया, ये कहा कि भैया यहाँ के जो हवन कुंड है उसको तोड़ दीजिए, मूर्तियों को तोड़ दीजिए, क्या प्रोग्रेसिविज्म आपको दिखता है? वहाँ पे जैसे मैंने कहा शहाबुद्दीन गौरी एक जेके एल का एक्टिविस्ट वहाँ पे पकड़ा गया, उससे हवाला के सारे सूत्रधर निकले। अभी भी अगर आप jnu में जाएंगे तो कहीं ना कहीं आपको ये एक आएगा कि भाई राष्ट्र विरोधी कुछ लोग वहाँ पे हैं। ये इसका कतई मतलब नहीं है कि पूरा का पूरा jnu है। लेकिन जिस आर्टिकल की बात कर रहे हैं उस आर्टिकल में अगर आप देखेंगे सुमित जी तो बहुत सारे वाकया इसमें लिखा गया है कि महिषासुर को वहाँ पे, वहाँ पे महिषासुर को
इस एक दो घटनाओं की वजह से पूरे इंस्टीट्यूट को डिफेम कर दिया जाए।
डिफेम कहाँ कर रहे हैं?
मैं इसलिए कह रहा हूं कि क्या क्या दिल्ली के या हिंदुस्तान के तमाम यूनिवर्सिटीज में ऐसा नहीं होता है?
नहीं नहीं sumit awasthi जी, आप ये देखिए कि अगर आप अगर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की आप अगर बात करते हैं तो किसी ने अगर ऑब्जर्व करके इसको लिखा था आप जरूर क्रिटिसाइज करिए, लेकिन इसमें डिफेमेशन की कोई बात नहीं है।
सुमित जी, सुमित जी मुझे एक बात कहनी है कि पहली बात तो संदीप जी हमारे सीनियर हैं और ये भी छात्र संघ के अध्यक्ष रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से ये डिफेंड कर रहे हैं पांचजन्य को, ये कतई इनके लिए शोभनीय नहीं है।
जी बोलिए बोलिए कन्हैया।
क्यों, क्यों नहीं है, क्यों नहीं है?
पहली बात इसलिए, सुन ली मेरी बात सुन लीजिए, मैं आपकी बात सुन रहा था कि आप उसी चालाकी से, जैसे BJP के लोग कहते हैं कि RSS से BJP का कोई लेना देना नहीं है, BJP कहती है कि एबीवीपी से कोई लेना देना नहीं है, ये जो आप 75 तरह के संगठन बना रखे हैं और झूठ फैलाना आपका काम है और ये आपने जिम्मेदारी उठा रखी है कि आप झूठ बोलें।
आप ये बताइए। नहीं नहीं बताइए ना क्यों नहीं है।
सवाल यह है कि आप झूठ बोलते क्यों हैं?
बात झूठ बोलने की नहीं
आप झूठ, एक मिनट,
नहीं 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 सुमित जी,
है, बात यह है कि जिस
आप झूठ इसलिए
इन्होंने मेरे पे एक
देखिए
बोलते हैं,
लांछन
कन्हैया जी ये समझिए,
आप झूठ
लगाया कि हम लोग
आप
इसलिए बोलते
झूठ बोलते हैं।
झूठ झूठ तो
हैं कि आपको डर लगता है कि
कतई नहीं, कतई नहीं।
झूठ तो आप लोग इस कैंपस में फैलाए हुए हैं, झूठ तो आप लोग इस कैंपस में फैलाए हैं, जिस तरीके से इस कैंपस में आप लोग
jnu के लोग सवाल उठाएंगे जब इस देश के अंदर गरीबी बढ़ेगी, बेरोजगारी
एक
एंटी नेशनल
बढ़ेगी,
मिनट, एक मिनट, मैं मुद्दे पे आता हूं।
एक्टिविटीज कर रहे हैं, जिस
इस सवाल को
कन्हैया, कन्हैया,
तरीके से आप लोग
उठाएंगे, इसीलिए आप jnu को
कन्हैया, कन्हैया,
इस कैंपस में नेशनल एंटी
डीलेजिटिमेट करना चाहते हैं।
एक मिनट, एक मिनट, एक
नेशनल एक्टिविटीज कर रहे हैं, जिस तरीके से आप लोग के टीचर के साथ, कुछ टीचरों के साथ आप
सुमित जी,
सौरभ,
लोग मिलकर बैठ कर रहे हैं, तो ये कैंपस के लिए अच्छा नहीं है।
सुमित जी इन्होंने
उसके साथ साथ हमारे देश के लिए, उसके लिए हमारे देश के लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि
देखिए, देखिए सरकार की जो गड़बड़ी है उसके खिलाफ jnu के लोग लड़ते हैं।
एक मिनट, मेरा सवाल, मैं मैं jnu के आप स्टूडेंट्स के लोगों से बाहर निकलता हूं।
हम वहां पे पढ़ने जाते हैं, ना कि एंटी नेशनल एक्टिविटीज करने जाते हैं।
सुब्रमण्यम स्वामी जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, निर्मला सीतारमन केंद्र में महत्वपूर्ण मंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी की महत्वपूर्ण सदस्य हैं, jnu की पास आउट हैं।
जी
शिव शक्तिनाथ बख्शी BJP के मुखपत्र कमल संदेश के कार्यकारी संपादक हैं।
जी जी जी
खुद हितेश शंकर साहब का नाम भी इनरोल हुआ था jnu में, जो आज पांच जन के संपादक हैं।
जी
स्वदेश सिंह राष्ट्रीय उपाध्यक्ष BJP युवा मोर्चा, ये jnu के पास आउट हैं। क्या ये, मेरे पास लंबी चौड़ी फेहरिस्त है, क्या ये तमाम लोग राष्ट्र विरोधी हैं?
जी
क्या ये लोग आतंकवादी हैं, नक्सलवादी हैं?
जी मैंने तो, मैंने, मैंने तो, मैं, मैंने तो पहले ही कह दिया था कि वहाँ विद्यार्थी परिषद का स्टूडेंट्स यूनियन है, वहाँ वो चुनाव लड़ते हैं, वहाँ प्रोफेसर्स हैं। मैंने कभी नहीं कहा कि 100% Naxalites हैं, परंतु Naxalites का ही वहाँ डोमिनेशन है।
मतलब विश्व विद्यार्थी परिषद के अलावे सब लोग जो है देशद्रोही हैं। RSS ही ठेका उठा रखा है
वो हमारे
वहां पे कुछ लोग
देशभक्ति का।
नहीं नहीं आप
देखे देखे
हैं,
भी लीजिए ना,
अभी इंटरप्ट मत करिए,
वहां पे कुछ लोग हैं, आप लोग
आप भी देशभक्ति का ठेका लीजिए।
मैं
उन्नीस
आ, आपकी
देखिए ये तो क्या
सौ बासठ में चाइना ने जो
आपकी
एक मिनट, एक
है ने किया था उसको कंडेम
ये बहस करने की क्या ज़रूरत है?
वहाँ पे कुछ लोग
सीनियर है एक
तियाननमेन स्क्वायर को
हैं ऐसे कि जो कि एंटी
कन्हैया जी, सौरभ जी,
कंडेम करिए।
नहीं
नेशनल एक्टिविटीज चल रहे
एक मिनट
नहीं अरे ये
हैं,
कन्हैया जी, सौरभ जी मैं बात करता हूँ, स्वामी जी को बात पूरी करने दीजिए, मैं आपको मौका दूँगा, मैं आपको मौका दूँगा, मैं आपको मौका दूँगा।
नहीं इनकी बात सुने हैं। स्वामी जी ही इससे पहले स्टेटमेंट दिए थे बहुत सारा jnu के बारे में।
स्वामी जी आप पूरी करिए अपनी बात, मैं डीपी त्रिपाठी आपके
जो बोले थे वो सही बोले थे, ऐसी
ये
पास आ रहा हूँ,
एक्टिविटीज चल रही है वहां पे,
इसी इसी से
स्वामी जी पूरा करिए,
ऐसी एक्टिविटी
दिखता है,
बोलिए स्वामी जी।
इसी से इसी से दिखता है कि ये लोगों को कितना लोकतंत्र में विश्वास है। और मैं ये कहता हूँ कि अभी आपको बताया गया दुर्गा पूजा के बारे, वहाँ कोई भी हिंदू के त्यौहार मनाने नहीं देते। जब मैं मिनिस्टर था, लॉ मिनिस्टर, तभी इस शाबुद्दीन को पकड़ा था। उस समय तो नेटवर्क हमने उखाड़ के फेंका था, हवाला करने वाले लोग। तो इसीलिए jnu में जो डोमिनेशन है वो राष्ट्र विरोधी लोगों का ही है, और पांचजन्य ने सही लिखा है।
मतलब मतलब जो एबीवीपी से नहीं जुड़ा है वो सब हम राष्ट्र विरोधी है jnu में।
सब राष्ट्र सब राष्ट्र।
ऐसा
डीपी त्रिपाठी, क्या ये बात ठीक है?
अब वो मैं कहता हूँ डोमिनेशन है, आप कहते हैं सब बाकी जो हैं, कई ऐसे हो सकते हैं वो न्यूट्रल हैं।
देखिए ऐसा है कि मुझे इस बात,
डीपी त्रिपाठी जवाब दीजिए।
मैं एक कहना चाहता हूं कि डॉक्टर स्वामी जैसे अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के विद्वान कोई ऐसी बात करेंगे, इस पर मुझे आश्चर्य हो रहा, बाकी पर नहीं, पांचजन्य के संपादक पर मुझे कोई आश्चर्य नहीं है, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय का योगदान चाहे सिविल सर्विस में देखिए, जर्नलिज्म में देखिए, साहित्य कला में देखिए, भारत की शिक्षा में देखिए, आज इतना महत्वपूर्ण है भारत में, जिस पर हमें गर्व है। और बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि एक सिविल सर्वेंट jnu का, उसकी ईमानदारी और कार्यकुशलता की हर जगह तारीफ हो रही है। तो अगर वो देशद्रोह का अड्डा है तो ये लोग ये देखे, एक एक मॉडल यूनिवर्सिटी, मॉडल, एक बात सुन लीजिए, ये एक मिनट, एक मिनट, मुझे मुझे कहने दीजिए, मुझे कहने दीजिए,
और वो कहीं ना कहीं अगर वो अगर वो कहीं ना कहीं अगर वो सिविल सर्वेंट बनता है, अगर वो कैंपस से बाहर निकलता है तो एक राष्ट्र राष्ट्रवादी एक एक स्टूडेंट होता है, वो एंटी नेशनल एक्टिविटीज नहीं करता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि ऐसे ही स्टूडेंट जो बाहर आते हैं वही देश का नाम करते हैं। एंटी नेशनल एक्टिविटीज ऐसे लोग नहीं
सौरभ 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 सौरभ
ऐसा है,
होते हैं जो कि वहां पे बात
सौरभ मैं मौका
मुझे
करते हैं।
दूंगा, सौरभ मौका
आप
मुझे पूरी करने
दूंगा।
कैंपस में स्टूडेंट,
दीजिए मेरी बात, मैंने आपको कुछ नहीं कहा, मुझे बात पूरी करने दीजिए ना, मुझे बात ही नहीं पूरी कर, मैं कभी, मैं कभी हस्तक्षेप नहीं करता हूं, मैं कभी हस्तक्षेप नहीं करता हूं।
सौरभ सौरभ सुन लीजिए, सौरभ सुन लीजिए, वो इंतजार कर रहे थे, उनकी बात होने दीजिए, आता हूं मैं आपके पास। बोलिए डीपी त्रिपाठी जी, संदीप मैं आता हूं।
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, अगर आप क्वालिटी देखिएगा तो जिसका जिक्र कर रहे थे अभी स्वामी जी, चाहे वो संदीप महापात्रा हो, चाहे वो सौरभ शर्मा हो, ये सब के सब इनकी क्वालिटी जो है विद्यार्थी परिषद के भी और लोगों से बेटर आपको मिलेगी, क्योंकि jnu उस तरह की चीजें सिखाता है, वो खुलापन, शिक्षा के प्रति उस तरह का समर्पण और ज्ञान प्राप्त करना। और कहीं कोई है यूनिवर्सिटी जहां विद्यार्थी अपना चुनाव खुद करते हो, जहां पैसे की कोई भूमिका नहीं हो, इन सब की तारीफ करनी चाहिए। एक वोट से चुनाव में हार जीत हुई है, किसी ने आरोप नहीं लगाया।
नहीं, लेकिन डीपी त्रिपाठी, डीपीटी डीपीटी आप मुझे इस बात का जवाब दीजिए जो बात संदीप महापात्रा ने भी, संदीप महापात्रा ने जो बात की कि वहां दुर्गा पूजा नहीं मनाने दी जाती है, वहां पर आतंकवादियों का एक हवाला का रैकेट पकड़ा जाता है, वहां पर
देखिए, जो, जो व्यवहार, जो व्यवहार में क्या
सिमी के पोस्टर्स
नक्सलियों के
ने कहा
बढ़ते हैं।
सिंपैथाइजर बैठे हुए हैं, इसका जवाब दीजिए ना आप।
नहीं मनाई जाती, गलत बात है। सुनिए, एक व्यक्ति आप ये बताइए कि दिल्ली विश्वविद्यालय से तमाम लोग पकड़े गए तो क्या हम कह देंगे दिल्ली विश्वविद्यालय देशद्रोह का अड्डा है? अगर कोई पकड़ा गया, ये राज्य का काम है, सरकार का काम है उसे पकड़ना। हमारे जमाने से पुष्पेश पंत वहां बैठे हैं, प्रोफेसर थे, हमारे भी प्रोफेसर थे।
सुमित जी, मैं बस एक बात कहूँगा, मुझे मौका दीजिए।
आप कहने दीजिए मुझे, सब होली दिवाली मनाते थे, कैसे आप कह रहे कि ये कहेंगे संदीप महापात्रा की होली नहीं मनाई जाती jnu में?
बिल्कुल।
क्या बात कर रहे हैं आप?
सर मैं दुर्गा पूजा की बात किया था डीपी त्रिपाठी जी, मैंने दुर्गा पूजा की बात की थी जब मैं अध्यक्ष था, वहां पे दुर्गा पूजा शुरू किया गया, जिस तरह से विरोध हुआ,
आप दुर्गा, अरे जब वहां दीवा, दिवाली मनाई जाती है, ओ दिवाली मनाई जाती है, होली मनाई जाती है, आप कह रहे हैं दुर्गा पूजा नहीं हो।
पुष्पेश जी, पुष्पेश जी,
आप करिए जिसको करना हो।
नहीं मनाई जाती थी। 2000 से शुरू हुआ डीपी त्रिपाठी जी,
हाँ,
नहीं, मेरे ख्याल में मेरे ख्याल में सौरभ भाई लगातार गलत बात कर रहे हैं।
ये इतिहास है jnu का, आप जाके किसी को भी पूछिए।
नहीं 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 नहीं, jnu में जो देखिए वो सहन।
jnu कैंपस में दुर्गा पूजा मनाई जाती है, काली पूजा मनाई जाती है, छठ पूजा मनाई जाती है, सरस्वती पूजा मनाई जाती है। क्षमा कीजिएगा, ये पता नहीं तीन वर्ष मुझे अवकाश लिए हुए हैं jnu से, इसी तीन वर्षों में लगता है jnu का बेड़ा गर्क हो गया है। क्या बात कर रहे हैं सौरभ भाई? jnu में चालीस वर्ष से ये परंपरा है कि साम्यवादी अपना
40 वर्ष से नहीं पुष्पेश जी,
चालीस वर्ष नहीं है
विरोध जाहिर करते थे
दुर्गा पूजा
पुष्पेश जी,
और हिंदू
पिछले 15 वर्षों से
पिछले पंद्रह
धर्मधारी अपनी
मनाई जा रही है, उसका
वर्ष।
ईश्वर पूजा करते थे।
घोर विरोध हुआ था और एडमिनिस्ट्रेशन और वहां के टीचर्स करते थे।
सरस्वती पूजा मनाई जाती है, काली पूजा मनाई जाती है, दुर्गा पूजा मनाई जाती है और छठ पूजा मनाई जाती है।
ये कहां तक जायज है?
क्या बात कर रहे हैं आप?
पुष्पेश जी आपको बताना चाहूंगा, दुर्गा
पुष्पेश
किस
पूजा स्टार्ट
जी आपने
किस jnu में रहते हैं आप?
होता है, पुष्पेश जी मैं आपको बता दूं, दुर्गा पूजा स्टार्ट होता है वहां के
सौरभ बोलिए।
आप मुझे सब कुछ बता दीजिए, आप मुझे सब कुछ बता दीजिए, मगर क्षमा कीजिएगा, jnu जे jnu में मेरा जीवन काल आपके जन्म से दुगना बीता है और मैं मार्क्सवादी साम्यवादी व्यक्ति नहीं रहा हूं।
पेरियार हॉस्टल से, और वही एडमिनिस्ट्रेटिव वही आपके फैकल्टी होते हैं जो कि पहले बार आप विरोध करते हैं। पुष्पेश जी पहले आप
आप क्षमा कीजिएगा, मैं मार्क्सवादी व्यक्ति नहीं रहा हूं, मैं साम्यवादी नहीं रहा हूं, मैं
नहीं, नहीं हमने कहा भी नहीं पुष्पेश जी,
हमने आप
नक्सलवादी नहीं रहा हूं।
आपके आदर करते हैं, आप भी
हम लोग
उस कैंपस में मैंने अपनी आंखों से देखा है
हमारे बात सुन लीजिए कि दुर्गा पूजा की जहां
पुष्पेश जी सुनिए,
चार दशक में, वो आपसे सीखने की जरूरत नहीं है मुझे।
तक बात कर रहे हैं, दुर्गा पूजा की जहां तक बात कर रहे हैं, 15 वर्षों से हो रही है, 40 वर्षों से नहीं रही, पहली बात। दूसरी बात पुष्पेश जी, आप ना कभी communist थे, ना कभी कांग्रेसी थे, ना और कुछ थे।
बिल्कुल, आप 40 वर्ष पहले थे jnu में। अरे बंधुवर, आप 40 वर्ष पहले jnu में थे कभी कहीं का? आप क्या
अरे चालीस वर्ष छोड़िए,
40 वर्ष पहले जन्म भी नहीं हुआ था पुष्पेश जी, आप 40 वर्ष पहले थे, लेकिन
कह रहे हैं? आप 40 वर्ष पहले jnu में थे जो आप 40 वर्ष पहले का चश्मदीद गवाह बने हुए
और रही बात
40 वर्ष
हैं?
और रही
आप क्षमा
पहले रहने का यह अर्थ
बात
कीजिएगा, जिस तरह से आप सार्वजनिक बहस में हिस्सा ले रहे हैं वो भी jnu की शिक्षा कम से कम आपने ग्रहण नहीं की है।
नहीं है, ये अर्थ नहीं है पुष्पेश जी कि वहां पे जो हुआ है उसको नकारा जाए। ये आप क्या, ये क्या आप नकार सकते हैं कि वहां पे एक विचारधारा, एक विशिष्ट विचारधारा को वहां पे बढ़ावा दिया जाता है? पुष्पेश जी आप क्या नकार सकते हैं?
अरे तो RSS की
कोई ये राष्ट्रवादी
ये मेरे
विचारधारा भी एक विशिष्ट
अगर विचारधारा है
निकाय, ये मेरे
विचारधारा है,
उसका किस नेगेटिव निगाह से दिखा जाता है?
नकारने का प्रश्न नहीं है। आप, आप ऐतिहासिक दृष्टि से कह सकते हैं कि jnu की
RSS की विचारधारा भी एक विशिष्ट विचारधारा है, उसको
हाँ वही,
स्थापना के वक्त वामपंथी विचारधारा वहां
क्यों बढ़ावा दिया जाए?
जी जी जी,
तो
थी जब युवा
RSS की विचारधारा
एबीवीपी को भी वहां बैन कर देना चाहिए।
वसंत मंत्री थे, मगर क्षमा कीजिएगा, वहां रेक्टर कपिल
राष्ट्रवादी विचारधारा इसलिए विशेष है, और
ये आपका,
कपूर रह चुके हैं
उसके,
ये आपका
और
जिन्होंने इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हिंदुइज्म लिखा है।
उसके खिलाफ जिस तरह से आप लोग लामबंद होते हैं, ये क्या
आप क्या बात कर रहे हैं भाई साहब?
और
कब के
सच्चाई नहीं है?
पुष्पेश जी आप
जोगी जोगड़ा, कब के
ये क्या
भी सुनिए, वहां
संत।
सच्चाई नहीं है कि राष्ट्रवादी
पे राष्ट्रवादी विचारधारा का
आप jnu के बारे में जब कुछ जानते नहीं
विचारधारा के लोगों को
बात करना एक पाप होता है,
तो मुंह ना खोलें कृपया।
वहां पे बार बार प्रताड़ित किया गया है?
और आप लोग और आप लोग की ही आप लोग के ही जो कुछ वहां पे फैकल्टीज होते हैं, अगर हम राष्ट्रवादी विचारधारा का बात करते हैं क्लास में, कैंपस में, तो हमें हेड दृष्टि से देखते हैं।
सौरभ, सौरभ मुझे एक चीज का जवाब दीजिए।
और
इस देश के अंदर सेंटर भी है, लेफ्ट भी है, राइट भी है।
धन्य आपकी विचारधारा भगवान।
मैं जानता हूं कि इस बार राइट की सरकार बनी है, दो आप लोगों के मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट आए हैं, आपका अधिकार बनता है अपनी बातों को कहना। पीछे पचास साठ सालों से आप नहीं कह पा रहे थे, इसका मतलब बाकी विचारधाराओं का गला घोट दिया जाए, उनको पनपने ना दिया जाए,
हाँ, अब इसी इसी बात पे लेफ्ट लेफ्ट पूरे विश्व से खत्म हो चुका है। इंडिया में बात करें तो थोड़ा जो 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 चार दीवारी में जो है हम लोगों ने नहीं, ये जनता ने खत्म किया है, यहाँ के आम जनता ने खत्म किया है और स्टूडेंट ने खत्म कर रहे हैं, स्टूडेंट ने खत्म कर रहे हैं कि इस बार आप देख लीजिए, इस बार इस बार इस बार जीते हैं, अगली बार चार जीरो से आएंगे।
तो यहाँ पे खत्म कर देंगे आप, तो यहाँ खत्म कर देंगे गला दबा के। हाँ तो जनता को खत्म करने दीजिए ना, आप कानून क्यों हाथ में ले रहे हैं? आप चुनाव जीते हैं ना इस बार, हो सकता है अगली बार चारों जीत जाए।
और बात करते हैं कि जिस तरीके से आप बोल रहे हैं कि एक विचारधारा की, अगर आप मार्क्स को पढ़ाते हैं तो आप राष्ट्रीय विचारधारा को आप सावरकर को भी पढ़ाइए, आप सुभाष चंद्र बोस के भी पढ़ाइए, उनको क्यों नहीं बात करते हैं?
सुमित जी, एक
जब बात आती है संस्कृत सेंटर को तो यही लोग हैं, संस्कृत सेंटर को हम लोग जब बनवाते हैं तो ये लोग हम लोग को रात रात भर वहां पहरा देना पड़ता है, ये लोग जाके उसकी चार दीवारी को गिराते हैं।
कन्हैया जवाब दीजिए, कन्हैया जी जवाब दीजिए, दो छात्र आपस में।
बताइए तब पुष्पेश जी आप कहाँ थे?
कन्हैया, कन्हैया जी जवाब दीजिए, सुन लो
चालीस साल से आप देख रहे हैं JNU कैंपस में, तो आप कहाँ थे?
सौरभ जी, सौरभ जी पुष्पेश जी से नहीं, हमसे जवाब ले लीजिए, आप हमारे
सुन लो सौरभ सुन लो,
आप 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 अरे चालीस साल पहले की बात हो रही है, आप
साथ यूनियन में हैं।
नहीं
मैं अभी बत,
बताइए।
नहीं सुन लीजिए, अभी सुन लीजिए।
जब jnu जब jnu में संस्कृत की बात होती है तब तो हमें हेड डिस्ट्रिक्ट देखा जाता है, जब jnu में हम अपने कल्चर को बात करते हैं तो आप हेड डिस्ट्रिक्ट देखते हैं,
मैं बता
कन्हैया जवाब दीजिए, कन्हैया जवाब दीजिए।
तब कहाँ गया बताइए?
सौरभ आप ही के अध्यक्ष हैं।
कन्हैया जी क्या जवाब देंगे? जवाब तो मैं दे रहा हूँ।
अरे सौरभ सुनिए ना, क्यों नहीं जवाब देंगे?
सौरभ जी, सौरभ
आपके अध्यक्ष है वो, आप अध्यक्ष
भाई साहब अगर ये बोलना
क्योंकि
बैठ जाते, आप जवाब का इंतजार करिए ना, ये ऐसे थोड़ी होता है कि जवाब नहीं सुनिए।
बंद करें तो कोई आदमी जवाब देना। मुझे निश्चित रूप से लग
कन्हैया बोलिए,
सौरभ जी,
रहा है कि पिछले दो तीन वर्ष में jnu में खुले वार्तालाप का, संवाद का संस्कार समाप्त हो रहा है निश्चित रूप से।
एक मिनट जी जी कन्हैया जी,
आज के इस अनुभव के बाद मुझे लग रहा है कि जो पिछले तीन साल की पीढ़ी jnu की है, न तो वो jnu की विरासत से परिचित है, न आज़ादी के बाद के भारत के इतिहास से परिचित है।
मैं कन्हैया जी आप जवाब दीजिए, फिर मैं जाता हूं सुब्रमण्यम स्वामी के पास।
जब डीपी त्रिपाठी वहां थे तो ये वहां साम्यवादी अध्यक्ष भी रहे जेएनयूएसयू के, और उसके बाद असहमत अध्यक्ष भी रहे।
आ,
इनसे के बराबर लोकप्रिय छात्र नेता वहां कोई रहा नहीं, मगर इनकी राजनीतिक विचारधारा में परिवर्तन से इनके जनसमर्थन में कोई अंतर नहीं पड़ा था, और मुझे लगता है इनके बुनियादी सरोकारों में कभी कोई अंतर नहीं पड़ा था। मगर मुझे लगता है कि जो संस्कार jnu का है वो आज तक
स्वामी जी,
एक
ऐसा कभी नहीं था।
स्वामी जी सुब्रमण्यम स्वामी जवाब देना चाहेंगे?
पुष्पेश सर, पुष्पेश सर,
सुब्रमण्यम स्वामी जवाब देना चाहेंगे पुष्पेश पंत की बातों का कि jnu कितना खुला रहा है, कितनी खुली विचारधारा का रहा है?
जी मैं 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 ये कहता हूँ, नहीं नहीं, ये खुली विचार कुछ कोई नहीं है। वहाँ तो प्रोफेसर नहीं बनने देते हैं अपने लोगों को, थोड़ा पता लग जाता है कि उनका बैकग्राउंड ऐसा है तो वो रोक देते हैं। मैं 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 उसमें नहीं जा रहा हूँ। मैं कहता हूँ इनके इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट है, उसके प्रोफेसर्स की जो रिसर्च है वो मैं इंटरनेशनल जर्नल में एक भी jnu का प्रोफेसर का रिसर्च दिखाई नहीं देता है। आ, तो इसी, इसी प्रकार से हम मेजर कर सकते हैं। ये कहाँ करते हैं, वो कहते हैं पढ़ाई मिलती है, ये करते हैं, परंतु सारे लोग, अधिकांश लोग संख्या में देखोगे तो communist पार्टी में है, सीपीएम में है, सीपीआई में है, और सब लोग वहीं से रिक्रूटमेंट भी होता है। सीपीएम सीपीआई के लीडर्स जाकर के वहाँ बैठ करके रिक्रूट करते हैं। तो ये ऐसा कहना कि आ, आ, ऐसे भी लोग हैं जो नहीं है, ऑफकोर्स मैं नहीं कहता हूँ सौ प्रतिशत है, परंतु वो डिमांड का वो डोमिनेट करते हैं।
तो सुब्रमण्यम स्वामी अगर मान लीजिए, मान लीजिए सी सीपीआई सीपीएम में जाते हैं, तो स्वामी जी फिर आप ये क्यों कहते हैं कि वहां पे सीआईएसएफ की चौकी बना देनी चाहिए? आपने इस तरह की बात क्यों की यूनिवर्सिटी के अंदर सीआईएसएफ की तैनाती होनी चाहिए?
मैं इसीलिए कहता हूँ, देखिए, आपको आपको पता नहीं है कि दुनिया में सारे श्रेष्ठ यूनिवर्सिटी में आ, पुलिस की चौकी होती है और यहाँ सी सीआरपी की आवश्यक है क्योंकि इतने मिलिटेंट लोग वहाँ हैं और इतने लोगों अपने लोग जो स्टूडेंट्स हैं जो उनकी विचारधारा के उनकी क्या हालत करते हैं मैं जानता हूँ।
अभी भी आप कह रहे हैं। मतलब यानी जो एबीवीपी के हैं वो इनोसेंट है।
मैं कई बार गया हूँ वहाँ लेक्चर देने के लिए, कितने हमारे लोग डरे हुए हैं।
सुमित जी सुमित जी, बस मैं, बस थोड़ी सी बात करके मैं अपनी बात खत्म करूँगा।
जवाब दीजिए कन्हैया, मुझे वाइंड अप करना है। जी।
एबीवीपी का कोई ऐसा दोषी दिखाई पड़े तो उसके बारे में हमने कोई बख्शने वाले नहीं है।
सबसे पहले तो मैं अपने जो सीनियर हैं डीपीटी और पुष्पेश जी, उनको इस बात के लिए आश्वस्त कराना चाहता हूं कि jnu आज भी उस लेगेसी को लेकर चलता है, बराबरी के लिए संघर्ष करता है और समाज में जो जुल्म है, अन्याय है, उसके खिलाफ लड़ता है।
ठीक है, कन्हैया जवाब दीजिए। जी।
और विचारधाराएं अलग अलग तरह की वहाँ आज भी हैं, उनके बीच खुले तौर पर बातचीत होती है। दुर्गा पूजा अगर मनाया जाता है तो दुर्गा पूजा के बरक्स जो सबअल्टर्न हिस्ट्री है उसको भी पढ़ाने की बात हो रही है, आदिवासियों के भी इतिहास को पढ़ाने की बात हो रही है।
वो तो चाइना भी यही कहता है।
साथ ही साथ अगर वहाँ पे लोग आरक्षण के विरोध में हैं तो आरक्षण के समर्थन में भी हैं। अगर वहाँ पे दक्षिणपंथी विचारधारा है तो वहाँ पे वामपंथी विचारधारा भी है। और जो क्रिटिकल थिंकिंग को प्रमोट करना एक यूनिवर्सिटी का काम है वो jnu बखूबी कर रहा है। इसीलिए संस्कृत के साथ साथ वहाँ पर फॉरेन लैंग्वेज भी पढ़ाया जाता है।
जी लास्ट कमेंट
रही बात रही बात बात को मैनिपुलेट करने की, तो बस एक बात कहते हुए मैं बात को ख़त्म करूंगा।
वाइंड अप करना है मुझे।
ये BJP के लोग, एबीवीपी के लोग स्वघोषित राष्ट्रवादी हैं। मैं एक बात कहना चाहता हूं कि इस देश के अंदर टू नेशन थ्योरी सबसे पहले सावरकर के द्वारा दिया गया, उन्होंने अंग्रेजों से माफी मांगी, वो देश के गद्दार हैं, वो राष्ट्रवादी नहीं हैं।
सं, संदीप Mohapatra
जैसे RSS ने
जी
Sandeep Mohapatra last comment last twenty seconds Sandeep
अंग्रेजों के साथ जो है दलाली की, इसीलिए
जी, कन्हैया जी ने
Mohapatra
RSS जिम्मेवार है,
बहुत बहुत लंबी
जवाब दे दीजिए।
वो इस देश के लिए जिम्मेवार।
भाषण दी, उस पर केवल मैं दो बातें कहूंगा। jnu में जिस तरह की बौद्धिक आतंकवाद पिछले 40 वर्षों से चल रही है वो सच है कि नहीं? jnu में जब तक जब जब राष्ट्रवाद की विचारधारा की वहां पे पनपना पनपने को रोका क्यों जाता है? मैं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता रहा हूं, वहां पे जिस तरह के मतभेद हम लोगों के साथ हो जाता था, कर, कराया जाता था, मेस में एक टेबल पे खाएंगे नहीं, ये कौन सी प्रोग्रेसिविज्म की बात है?
जी।
और ये कहते हैं कि भाई वहां पे प्रोग्रेसिव थॉट्स है। मैंने कभी jnu के अभी jnu के पोस्टर्स और पैम्पलेट्स देखता हूं, अभी नक्सल एक झारखंड में एक नक्सल कैडर्स को मारा गया, कितने लोगों ने कंडेम किया?
नहीं। संदीप संदीप सं, संदीप
तो कहने का तात्पर्य यह है कि केवल मात्र एक ही विचारधारा वहां पे चले, वो प्रोग्रेसिव कहीं कहला नहीं जा सकता है।
संदीप। नहीं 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 नहीं। तो इसका मतलब अगर वो विचारधारा आपकी विचारधारा से मैच नहीं करती है तो वो आतंकवादी इलाका हो गया, वो नक्सलवादी इलाका हो गया और वहां पे
जिस नहीं क्यों,
अवस्थी
सीआईएसएफ की
क्योंकि क्यों
जी, अवस्थी जी, आप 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 भी
सीआरपीएफ की तैनाती होनी चाहिए।
क्योंकि
jnu जाइए, वहां पे देखिए, आपको खुद पता चल चल जाएगा।
अरे बहुत बार गए jnu में पढ़ा नहीं तो क्या हुआ, jnu को जानता
लेकिन फिर
आप jnu
तो हूं।
फिर आपने सही jnu को देखा नहीं,
जाइए और ये जो लेख लिखा है उस पर तथ्य पे जाइए।
भाई मुझको तो कुछ कहने दीजिएगा,
फिर आपने सही jnu को देखा नहीं।
लास्ट कमेंट डीपीटी,
मतलब अगर आप
मुझको कहने दीजिएगा।
डीपीटी मुझे वाइंड जी डीपीटी आप, आपका लास्ट कमेंट डीपीटी जवाब, लास्ट कमेंट, लास्ट कमेंट डीपीटी का।
सुमित जी ये कह रहे हैं आप jnu ठीक से देखे नहीं, मतलब इनकी नजर से देखना ही देखना होता है।
अरे
नहीं नहीं, आप अपने
अरे
राष्ट्रवादी नजर से देखिए,
नजर से
पुराने अध्यक्ष हैं आपके, सुन
एंटी
देखिए ना, 40 साल से
लीजिए,
नेशनल एक्टिविटी से न
आप देख ही रहे हैं।
आप ही लोगों के पुराने अध्यक्ष हैं, सुन लीजिए,
देखिए, क्योंकि वहां पे
नहीं नहीं, 40 साल से आप देख
सीनियर है हम सबके।
हाँ
ही रहे
डीपी त्रिपाठी,
हमें सोसाइटी को एक बदलना है,
हैं और आपका नजरिया क्या है ये
डीपी त्रिपाठी,
हमें देश में जो जो एक
आपको पता है।
डीपी त्रिपाठी, सौरभ एक मिनट, डीपी त्रिपाठी लास्ट कमेंट आपका, मुझे वाइंड अप करना है।
लहर चली है देश में परिवर्तन की, वो वो jnu में भी स्टार्ट हो गई है।
DP Tripathi twenty seconds, I am extending this.
देखिए, जल्दी जल्दी में मैं कह रहा हूं, पहली बात तो ये कहना कि jnu में एक ही विचारधारा है बिल्कुल गलत है। वहां कांग्रेस के, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के और पहली बार अभी एआईएसएफ का प्रेसिडेंट हुआ है एक कन्हैया कुमार। तो एक विचारधारा सिर्फ एक पार्टी काम कर रही है, गलत है। दूसरी बात, मानव अधिकारों के लिए इमरजेंसी के खिलाफ एक विश्वविद्यालय है jnu. मुझे खुशी है कि स्वामी जी इसमें शामिल हैं।
जी।
jnu अकेला विश्वविद्यालय है जहां पूरे इमरजेंसी भर इमरजेंसी के खिलाफ संघर्ष चलता रहा। मुझे इस पर गर्व है।
चलिए
और
16 दिसंबर का
DPT
तीसरी तीसरी बात,
मूवमेंट jnu से शुरू हुआ।
DPT DPT
लेकिन।
ती, ती, तीसरी बात, तीसरी, तीसरी।
Saurabh, sorry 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 sorry, मुझे इंटरवीन करना पड़ा है, वक्त नहीं है बिल्कुल मेरे पास। थैंक यू सो मच आप छह का मेरे साथ जुड़ने के लिए। पूरा jnu से जुड़ा हुआ पैनल यहाँ पर मौजूद था और jnu को लेकर जो जंग चल रही है, jnu के नाम पर जो जंजाल चल रहा है पांचजन्य के आर्टिकल की वजह से, उस पर हम एक debate करने की कोशिश कर रहे थे।